हेलो दोस्तों, वेरी गुड इवनिंग, स्वागत है सबका मेरे चैनल में। दोस्तों जिसका नाम है infobear. और दोस्तों आज 7 नवंबर है, सैटरडे है और लगभग 5 बजने वाले हैं। दोस्तों आज मैं कुछ ऐसे शेयर्स आपके लिए लेकर के आया हूं जो गोल्डन रेशियो के ऊपर भी ट्रेड कर रहे हैं। गोल्डन रेशियो वहां पे बन चुका है और ऐसे शेयर जो है बेसिकली वो बुलिशनेस बताते हैं, मतलब वो बुलिश है और आने वाले टाइम में इसमें और भी ग्रोथ आपको देखने को मिल सकती है। ऐसे शेयर जिसमें एक डाउनफॉल देखने को मिला है और उसके बाद में गोल्डन रेशियो बना है, तो वहां पे एक अपॉर्चुनिटी होती है, खास करके उनके लिए जो स्विंग ट्रेडिंग पे ज्यादा फोकस करते हैं। तो ये तीन शेयर्स उनके लिए भी रहेंगे और साथ ही साथ जो अभी आने वाले टाइम में, आने वाले महीने, दो महीने के लिए एक अच्छा शेयर ढूंढ रहे हैं, जिनको Diwali का ऑफर है या फिर इस टाइम में जो शेयर्स बढ़ सकते हैं, ऐसा शेयर का मूवमेंट जो है वो इन तीन शेयर्स में बना हुआ है। अब गोल्डन रेशियो होता क्या है उसके बारे में मैं आपको थोड़ा सा डिटेल में बता दूं। गोल्डन रेशियो दोस्तों वो रेशियो होता है जब 50 दिन का ईएमए 200 दिन के ईएमए को क्रॉस करके ऊपर निकल जाता है। अलाइनमेंट कुछ इस तरह से होती है, 50 दिन का ईएमए, माफ कीजिएगा, पहले 5 दिन का जो कुछ लोग हैं वो रखते हैं 5 दिन का ईएमए, फिर 9 दिन का, फिर 25, फिर 50, फिर 100 और फिर 200 दिन का ईएमए, ऐसे सीक्वेंस होता है। अगर ये कभी भी शेयर्स आपको सीक्वेंस में मिले इन ईएमएस पे, तो शेयर वो बहुत बेहतर तरीके से वो ग्रो हो रहा है और आगे जाके अच्छा स्टेबल वो हो सकता है, ऐसा माना जाता है। और गोल्डन रेशियो के लिए 50 दिन का ईएमए 200 दिन के ईएमए को क्रॉस करके जब ऊपर निकल जाता है तो वो होता है आपका गोल्डन रेशियो। अब ये मैंने एक आपको बेसिक नॉलेज दे दी। अब शेयर्स के बारे में बात करते हैं, कौन से वो, वो शेयर्स कब बाय करने हैं, क्या टारगेट्स रहेंगे, उसके बारे में बात करते हैं। लेकिन दोस्तों अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगता है, कुछ सीखने को मिलता है, तो मेरे चैनल को Subscribe जरूर कीजिएगा और हाँ दोस्तों बेल आइकन को जरूर क्लिक कीजिएगा ताकि आने वाले समय में मैं जब भी कोई वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन जरूर आपको मिलता रहे। और दोस्तों Telegram चैनल से अगर जुड़ना चाहते हैं तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे करके रखा हुआ है, आप बिल्कुल वहां पर जाकर जुड़ सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अब स्टार्ट करते हैं हमारा पहले शेयर के साथ में। मेरा पहला शेयर है दोस्तों Bajaj Auto. Bajaj Auto मैंने क्यों सिलेक्ट किया, इसके ऊपर एक पहली तो ये टिप्पणी है मेरी कि अभी देखिए कुछ दिनों से ऑटो स्टॉक्स जो है बहुत बढ़िया परफॉर्म कर रहे हैं।
चाहे वो आयशर मोटर हो, टाटा मोटर्स हो, बजाज ऑटो हो, आप देख सकते हो रिकवरी रिकवरी जब हुई तो बहुत ही बढ़िया रिकवरी देखने को मिली और अब जो शेयर है एक टनल में फंस चुका है। अगर आप देख सकते हो रेसिस्टेंस एक दो तीन चार और ये लगभग 3200 के आसपास का यहाँ पर रेसिस्टेंस लगा हुआ है। और सपोर्ट की अगर बात करते हैं दोस्तों तो यहाँ पे 2800 का सपोर्ट बना हुआ है। और ये शेयर जो है वो काफी दिन से यानी लगभग जुलाई से अगर हम बात करें तो उसके अंदर ही फंसा हुआ है, यहाँ से बाहर निकल नहीं पा रहा है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो एक मोमेंट बना हुआ है, शेयर ने अपने सपोर्ट को टच किया था लगभग सेकेंड ऑफ सेकेंड ऑफ नवंबर को, और तब से यह लगभग चार दिन जो है वो ऊपर ही जा रहा है। अभी अगर बोलिंजर बैंड की बात अगर करते हो तो लोअर बैंड को टच करके यह अभी सिग्नल लाइन जो होती है बीच वाली बोलिंजर बैंड की, उसको क्रॉस करके ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। और यहाँ पर अगर ये शेयर मंडे को भी यहाँ से ऊपर ओपन होता है तो आने वाले समय में हमें तीन सौ, तीन हजार दो सौ के लेवल तो देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे। और यहाँ पे दूसरा अपॉर्चुनिटी ये होगा, अगर ये लग बाय चांस यहाँ से ब्रेकआउट दे देता है, इस रेसिस्टेंस से ब्रेकआउट दे देता है, तो आपको दोस्तों और भी बड़े लेवल लगभग तीन हजार तीन सौ, तीन हजार चार सौ के लेवल भी इसमें देखने को मिल सकते हैं। अब मैं बात कर रहा था गोल्डन रेशियो की, तो उसको भी मैं समझाता हूँ। देखिए ये होता है गोल्डन रेशियो, यहाँ पे प्लस दिखा हुआ है क्योंकि ये जो लाल लाइन है ये मेरा पचास दिन का ईएमए और जो ग्रीन लाइन है मेरी है दो सौ दिन का ईएमए। तो जब मेरी अब रेड लाइन है इसको क्रॉस ओवर कर चुकी है तब से शेयर जो है वो बुलिश में ही है और यहाँ पे रुका हुआ है। आप देख रहे हो यहाँ से जो है वो शेयर नीचे नहीं आ रहा है, यहाँ पे एक सपोर्ट बन चुका है और जब तक ये शेयर रेशियो जो है वो टूटता नहीं है ये शेयर नीचे नहीं आएगा, ये पॉसिबिलिटी है। ठीक है दोस्तों, ये हर एक टूल की, हर एक यू नो सॉफ्टवेयर के सिस्टम की एक लिमिट होती है, तो बोलिंजर बैंड का भी ये सिस्टम है। यहाँ से अगर शेयर ऊपर जाते हैं तो बुलिश ही रहता है और साथ ही साथ में अगर ये ईएमए का क्रॉस ओवर भी है तो यह गोल्डन रेशियो जब तक नहीं टूटता यह बुलिश रह सकता है। अब वॉल्यूम की बात करेंगे तो वॉल्यूम भी देखिएगा लगभग आने वाले समय से पहले वॉल्यूम भी हमें एक लेवल में स्टेबल होते हुए दिख रहा है, यानी लोग जो है जिनको बाय सेल करना था वो कर चुके हैं और अभी यहाँ पे बाय एक तो होगा तो बहुत ज्यादा होगा या सेल होता है तो बहुत ज्यादा हो सकता है। अब यहाँ पे अगर हम एमएसीडी की बात करेंगे तो एमएसीडी की लाइन भी हमें जो है वो सिग्नल लाइन को ब्रेक करते हुए ऊपर चढ़ते हुए दिख रही है, यानी यहाँ पर भी एक मौका बन रहा है। साथ ही साथ प्राइस के ऊपर भी एक नजर डालेंगे तो प्राइस भी हमें स्ट्रांग होते हुए दिख रहा है। प्राइस था लगभग 37 का और वहां से लेकर के 54 का प्राइस बन चुका है, यानी सारे के सारे टूल्स जो है, सारे के सारे इंडिकेटर्स जो है वो हमें यहाँ पे बुलिश सिग्नल ही दे रहे हैं, यानी आने वाले टाइम में ये शेयर्स में अच्छी खासी बढ़ोतरी हमें देखने को मिल सकती है। अब बात करते हैं दूसरे मेरे दूसरे शेयर के बारे में। दूसरा शेयर मैंने चुना है दोस्तों भारत फोर्ज का। भारत फोर्ज का शेयर इसलिए चुना है दोस्तों, अगर आप देखोगे पिछले काफी दिनों से एक स्लो मोमेंटम बट एक बढ़ते हुए ट्रेंड लाइन हमें यहाँ पे दिखाई दे रही है। अगर आप देखोगे तो ये शेयर भी एक टनल में फंसा हुआ है। आप अगर देखोगे तो टनल का हाई जो है वो लगभग 494 है और सपोर्ट की अगर बात करते हैं तो 434 का सपोर्ट यहाँ पे आता है। अब ईएमए की बात करेंगे गोल्डन की, तो यहाँ पे गोल्डन रेशियो भी बनता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर आप देखोगे दोस्तों तो यहाँ पे गोल्डन रेशियो बना हुआ है लगभग आठवें महीने में, अठारह यानी अगस्त में, और तब से ये शेयर वैसे ही ट्रेंड कर रहा है और यहाँ से नीचे आने की बात नहीं कर रहा है। जैसे मैंने आपको कहा था बहुत कम चांस होता है कि शेयर नीचे आ जाए। अब बात करते हैं एमएससीडी के लाइन की। यहाँ पे देखिए ये ऑलरेडी क्रॉसओवर कर चुकी है और यहाँ पे एक छोटा सा मूवमेंट हमें दे रही है, यानी आने वाले टाइम में शेयर जो है रेसिस्टेंस पे अभी जो है, अगर ये इसको तोड़कर ऊपर निकल जाता है तो पहला तो टारगेट ये बोलिंजर बैंड का अपर बैंड टच करेगा और उसके बाद जो है वो शेयर अगर आगे बढ़ जाता है तो आने वाले समय में बहुत बढ़िया लेवल हमें यहाँ पे दिखा सकता है दोस्तों। प्राइस पर अगर आप एक नजर डालते हो तो प्राइस भी देखिए स्ट्रांग हो रही है काफी ज्यादा। ये शेयर आगे चल कर के जो है वो ओवरब्रॉट जोन में भी जा सकता है, क्योंकि आप देखिए पिछली काफी बार इसने कोशिश की है ओवरब्रॉट जोन में जाने की और ये रह भी चुका है काफी टाइम ओवरब्रॉट जोन में। तो यहाँ पे एक अपॉर्चुनिटी भी बनेगी स्विंग ट्रेडर्स के लिए, साथ ही साथ एक महीने डेढ़ महीने के लिए जो इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं उनको भी यहाँ से एक अच्छी अमाउंट निकल सकती है। अब तीसरी शेयर की बात करेंगे दोस्तों, तो तीसरा शेयर मेरा है टाटा मोटर्स। टाटा मोटर्स मैंने इसलिए सिलेक्ट किया दोस्तों यहाँ पे क्योंकि देखिए टाटा मोटर्स ने काफी सारी ग्रोथ ऑलरेडी दिखा दी है बहुत ही जल्दी, और आने वाले फेस्टिवल में टाटा अपनी बहुत सारी गाड़ियां लॉन्च करने वाला है। साथ ही साथ बहुत ज्यादा ऑफर्स भी टाटा की तरफ से दिए जा रहे हैं और लोग जो है वो झुक भी रहे हैं टाटा की तरफ। टाटा बहुत ही बढ़िया कार्स बनाता आ रहा है और लोगों का एक ट्रस्ट लेवल भी है, और ऐसे समय में अगर ऑफर्स में बढ़िया कार आपको सस्ते में मिल रही है तो हर कोई इसका मौका जो है, इसका फायदा जो है वो उठाना चाहेगा। अब इसकी बात अगर मैं करूं दोस्तों तो वापस से एक बार यहाँ पे देखिए आपको दिखता होगा यहाँ पे ईएमए का जो है ना गोल्डन क्रॉसओवर भी हो चुका है, 50 के ऊपर है और वापस से शेयर जो है उसी लेवल पे रुका हुआ है, उसके नीचे नहीं आ रहा है। लेकिन अगर आप यहाँ से देखोगे लगभग सातवें महीने से तो एक आप, आपको एक सिग्नल लाइन दिखेगी और ट्रेंड लाइन दिखेंगे और वो ट्रेंड लाइन जो है वो बुलिश है। और यही एक रेसिस्टेंस की बात करें तो लगभग कहीं ना 145 के ऊपर एक रेसिस्टेंस बना हुआ है। अगर अभी कल की बात करें तो शेयर की हाई जो है वो लगभग 142 थी। अगर ये शेयर आने वाले टाइम में मंडे को अगर यहाँ से बुलिश होकर के निकल जाता है, एक अच्छा खासा मूव दे देता है, ऑलरेडी शेयर जो है वो बोलिंजर बैंड के अपर बैंड से भी ऊपर निकल चुका है और अगर कल यहाँ से निकल जाता है मंडे को ऊपर तो हमें शेयर आने वाले टाइम में लगभग फोर सेवन, वन सेवेंटी का लेवल, माफ कीजिए वन सेवेंटी का लेवल है वो दिखा सकता है, क्योंकि एमएससीडी पे भी हमें ऑलरेडी सिग्नल दे चुका है और साथ ही साथ प्राइस जो है वो स्ट्रेंथ देते ही जा रहा है। 54 पे अभी प्राइस है और आने वाले समय में प्राइस हमें 70 के आसपास भी देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों ये थे मेरे वो तीन शेयर जिसमें आपको आने वाले समय में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए और आपका अच्छा खासा पैसा यहाँ पे बन सकता है।
लेकिन हमेशा की तरह मैं बोलता हूँ, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपना खुद का स्टडी बिल्कुल कीजिएगा। आपका कोई अगर सीनियर है या जिनको आप मानते हो, कोई कंसल्टेंट है, उनसे भी एक बार बात कीजिएगा और उसके बाद में आप शेयर में इन्वेस्ट कीजिएगा दोस्तों। क्योंकि क्या होता है, आज मैं आपको शेयर बता रहा हूँ, आज के दिन पे यह मोमेंट बता रहा है, मंडे को शायद वो मोमेंट चल जाए, लेकिन आने वाले समय में मार्केट इज अनप्रेडिक्टेड, कुछ भी हो सकता है और उस कुछ भी का इफेक्ट जो है वो बिल्कुल मार्केट पे होगा। और उस टाइम पे ये वीडियो या ये कंटेंट और या, या फिर ये एनालिसिस जो है ये काम नहीं करता है दोस्तों। इसलिए हमेशा बोलता हूँ लेटेस्ट वीडियो देखिएगा, कंसल्टेंट से बात कीजिएगा, अपना रिसर्च कीजिएगा और उसके बाद में ही शेयर में इन्वेस्ट कीजिएगा। तो दोस्तों अगर ये वीडियो मेरा अच्छा लगा है आपको तो मेरे चैनल को Subscribe जरूर कीजिएगा और मेरे नोटिफिकेशन बेल को जरूर क्लिक कीजिएगा। साथ ही साथ दोस्तों Telegram चैनल से अगर जुड़ना चाहते हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे करके रखा हुआ है। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।